आप सबको मेरा प्रवर्वाक्षकार का नमस्कार, बहुत बहुत शुकिया, आप में इतने प्यार से मुझे यहां अमर्ण पिस्ट किया, देकिन मैं और कुछिपे आने से पेले यह दर्यूर कैना कि ने होने में मुझे कोई प्रहने मिलना से यह तैंगे, साराज से सीकर के किसानों के संगर्ष और अवरा नामजी के संगर्ष को मिला चाहिए किसानों का कमाल की बॉली हुट को सीकर ले आया आप क्या बात है वैसे तो मैं हिंदी फिल्मों में काम करती हूँ मैं हिरोई हूँ लेकिन मैं आज आपके सामने हिरोई के रूप में या अभिनेत्री के रूप में नहीं आई हूँ मैं आज आप सब के सामने एक रिनी के रूप में आई हूँ और रिन से बहतर मतलब दिन के बारे में किसान से बहतर कौन जा सकता है मैं कब से पहले इस मंच से देश के तमाम किसान धाईयों और बेहनों को सहे दिल से प्रणाम करना चाहती हूँ क्यूंकि इस देश के किसानों की बज़े से मेरे जैसे बागी देशवासियों को दो वक्त की रोटी नसीब होती है बहुत बेशिक बात है बहुत सिंपल आम बात पर कहें यूँ मैं लेकिन ये इतनी छोटी आम बात आज लगता है केंडर में जो ससा धारी है वो भूल चुके हैं इसके जरूरी है कि उन्हें दुबारा याद दिलाया जाए याद दिलाया जाए कि इस देश के किसान की महनत की वज़े से मेरे जैसे शेहरी जो होते हैं वो उसका मना पाते हैं कि ओहारों में पंगत लादा पाते हैं पार्टियां कर पाते हैं, यहां दो युवा भाई बहने हो जांते होंगे पार्टियों के बारे में, मेरे जैसे अभिनेत्रियां और अभिनेता, हीरो और हीरोई, हम जायेट कर पाते हैं, आपकी मेहनत्री बजलते हैं, और इसलिए मैं एक रिणी के रूप में समझती हूँ क कि यह ज़रूरी है ईस रिर्म का धन्यवाद दिया दू को चाहुं चाहिए कि दुन्या में एक ऐसा है जो तभी तुखाया नहीं जा सकता और वह रिर्म होता है बच्चे के उपर माअँ हों का बिल्कुर सही बात है बिल्कुर सही बात है बच्चा मा का रिर्म को जब品 नहीं चुका सकता मैं मांतने हूं कि यही दूसरा मा इले सुद्धा में जो फूरे समाझ पर है पूरी दुनिया पर है और बर४ल्ट किसान की मिहनद का रिर्थ ये रिर्ड भी आंगा सकंगा पाया है पूरी दुनिया का अन्ग आता होना है किसान अगर देश हमारी collar है अगर देईया हमारी मासा है सो मैं मानकी हूं कि जो किसान है वो किता से कम नहीं होता है क्युक्त जो हमारी प्लेट में रोटी रखता है उसे पिटा ही खाई थे ना चलिए पिटा का देद़ हम चुका नहीं कटे हमारी किसान भाई यों और किसान दहनों का हम रिख यह कर देथा है कि यह कभी नहीं चुका सकते चलिए मान लिया लेकिन कम से कम पिता रूपी किस्तानों पर जुल्प करणा दों करते हैं हम हां कि नहीं पिछले 10 साल में इस देश में हर साल हर साल 10,000 से 15,000 किस्तानों ने मजबूरन आत्म हत्या करी है यह मैं आपके लिए नहीं बता रही है यह मैं खुद को याद दिला रही है मैं बहुत छोटी हूँ यहां बहुत बड़े बुदूर्ग हैं महान लोग है जिरोंने अजीवन संघर्ष किया है साथी अमराराम के जैसे आप सब के जैसे यहां माएं बैकी हैं जिसका पूरा जीवन सेवा में निकल जाता है चाहिए वो खेट में महनत करें या वो घर के अंदर महनत करें मैं बहुत छोटी हूँ मेरा ओधा बहुत च्रम है आपके सामने मैं ज्यादा नहीं जानती हूँ कि सही क्या होता है और गलब क्या होता है मैं ये जानती हूँ कि पाप क्या होता है और अगर समाज में पिज़ा रूपी किसान आत्म हस्या करने पे मजबूर हो तो ये पाप है ये खिनोना पाप है एक किसान की आत्म हस्या पाप है शर्व की बात यह है कि हमारी समां सर्चारों को इस घोर जिलोने पाफ से कोई पर खिली पढ़ रहा है और मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं कर रही हूँ यहाँ पर जिसमें वक्त आये बिल्ग कुछ सही कहा हूँ उन्होंने इस मामले में सभी पार्टीयां दोशी हैं उन्हें फर्टी ले ही पढ़ रहा है क्यों के हाथ से क्या पाफ होगा रहा है पर पड़ना वदूर सट्टा का बुखार ऐसा जड़ा है केंद्रियों सरकार को कि मंस्तोर मध्रप्रदेश में इन्होंने किसानों पर बोलियां ही चलवा दी छेट किसानों की हत्या तरी है इन्होंने खून है किसानों का इस सर्कार के हाँपों पर ये सर्कार हमें कैसी रहती है कि गईया माता है किसare को याद रहता है गाय माता है और इस बात को हम याद रहता चाहिए इस चुनावं में दोसको हमें इस सर्कार हो याद दिलाना होगा कि जो हांठ ठर्ड चलते हैं अनोगाते हैं, देश का पेट भरते हैं, वो आज जरूरत पढ़ने पर दिल्ली की छादी पे बैठके उनके साथ जो अन्याय हुआ है उसका पाई-पाई का हिसाब भी ले सकते हैं और 2017 की सीकर किसान आंदोलन में मानिया अमरा राम जीने और मानिया अमरा राम जी की नेत्रितों में आप किसानों ने ठीक यही थाबिद किया कि हर चलाने वाले हाथ बिना गोली चलाए, सरकार से अपनी बात मनवाने का दब रखते हैं, माता रखते हैं शे माई को यही मादा हमें चुनाओं में इलेक्शन में बोर्ट देते वक्त भी दिखाना है मानी अमरा राम जी ने अपने जीवन के हर पड़ाव पर किसान के हखों के लिए संघर्ष किया है जो तीकर का महाबढ़ा था 2017 का वो तो हाई थी बात है 1957 में अमरा राम जी ने राजस्थान के विधान सभा में नारा लगाया खाती अगर इसान का खुआ नहीं चलेगा तो विधान सभा नहीं चलेगी दोस्तों उस नारे को याद करते हुए अब वक्त आ गया है कि अमरा राम जी की बुलंद आवाज दिल्ली में संसर्थ में गूंजे वक्त आ गया है कि दिल्ली में बैठे सतधारियों को हम ये बताएं कि अगर सीकर में पेजल नहीं मिलेगा तो आपकों किसानों का बोट नहीं मिलेगा अगर सीकर में और देश में किसान को फ़सर का नियुनितम भाव नहीं मिलेगा तो 17-18 सरकार को किसान का समधन नहीं मिलेगा अगर किसान का कर्द माफ नहीं होगा तो इस सरकार के पाद माफ नहीं होंगे सीकर ने किछले कई चुनाओं में अलग अलग सुस्कांसा अलग चुने हैं और माँ कीजिए सच कहें तो हर बार सीकर आपकी आथ्था ने चोट खाई है यह सच है ना? सच है ना? पर सीकर के प्रती साथी अमरा राम जी की आथ्था विश्वास और द्रेश निश्च चैने चाहे जितनी चोट खाई हो वो कभी दख्मगाई नहीं है अम्राराम भी स्टीकर के प्रती, स्टीकर के किसानों के प्रती, स्टीकर के बागी नागरिकों के प्रती अपने संधर्ष में, अपने जजबे में अडिग रहे हैं और चाहिए चुनाव कर जो चुनाव आते हैं, जाते हैं, चाहिए जो भी उटर रिजड़ हो इनके हब में होगा लेगी मैं ये जरूर करूँगी कि अमराराम जी आपके संधर्ष को आपके पूरे जीवन में आपके जितने संधर्ष की है आज इस मंच से मैं शक्षक ध्रणाव करूँगी आपकी महिनद को आपके संधर्ष को 2017 में तफल सीकर चितान अंगोलन में आपका संधर्ष न होते हुए थी अमराराम जी ने वो काम किया जो आपके संधर्ष को करना जाए था आज भी इस चुनाव में और प्रत्याशी हैं मैं यहां लेती नहीं हूँ आप मुने बेटर समझते हैं और मैंने सुना हैं कि दो प्रत्याशी काफी खास हैं एक भगवा धारन करके सटा का आनन ले चुके हैं आप वो भगवा के नाम पे वोट मांग रहे हैं तो ताथियो मैंने सुना मैं भी भगवा धारन कर लूँ आज मैं भी भगवा धारन करके अमरा राम जी के नाम पे सीकर के नाम रिकों से बोट मांग रही हो और मैं आपके भगवा धारी तत्ता धारी प्रचाशी से ये जरूर कहूंगी कि भूखे पेट और तूखे खेट ना भजन होई गोपाला ले तेरी कंठी, ले तेरी माला गीता में सिखाया गया है कि कर्म से बड़ा धर्म नहीं होता और अमरा राम जी इस वाज का सबसे बड़ा सबूत है उनका कर्म, उनके तंघर्ज फ्यूनका सबसे बड़ा धर्म है एक गूंते प्रट्याशन हैं, ये कमाईगे हैं, इहीं याज आख फड़ी कमदोर हैं ये हर अगये चुनों में भूल जाते हैं कि कौनसे पार्टी से खड़ा हुआ था मैं कभी कहीं से खड़े हो जाते हैं, कभी कहीं से खड़े हो जाते हैं वोर्ट दे रही होती तो मैίνे दवाई देती बागी आप पुमिचया है न आज वनोड़ा दिन कि अब लगारे एक और बहुत महान पहुत परहा हैं बहुत महान मीसा यह नहीं हैं जलेवी के चुछ लगे बातें सहंते हैं बहुत आणि बातें पिर्प बातें करते हैं इनकी बातें सुनके अगर मुँँ में जलेवी का स्वाद आ जाए और इसे जलेवी रूपी नोक्रियां मंग लो तो यह प्रपोड़ा सहमा देते हैं आज ये भी आए नहीं हम आज ये आपसे कहेंगे पाकिस्तान आप जवाब में बोलना किसान आज ये आपसे कहेंगे जवान आप जवाब में बोलना किसान क्योंकि जो जवान जिस जवान के नाम के ये बोट मांग रही है जो जवान इनकी सर्जाद के राज में शहीर हो रहा है सीमा पे वो जवान भी किसान का बेटा है पहले वो सीमा पे बलिदान देता है प्या करता है अगर बसके घर आ जाए तो घर में स्मूखे के मारे और रिल के मारे बलिदान देता है यही सचाई है यह महान देजा जो है हमारे यह भारत की बहुत बात करते हैं भारत को अलग अलग नाम से बुराते हैं इंडिया भारत में इंडिया में के इंडिया स्टार्ट इंडिया इनके सारे जो इनकी जितनी योजना हैं उनमें इने इंडिया यादा आता है कि अब क्या नहीं दश्यान नहीं दुक्ता है कि भारत यह यह भारत किसान थे पज़ाओ के बहुत बहूंघ Vaan पर है आज आती है कि मुझे ज रखता है कि को यह सुनानी जाए जूस। कि भारत के अर्थ किसी दुश्यन से संबंधित नहीं वर्ण खेतों में दायर हैं जहां अनलगता है जहां तेन लगती है तो साथियों मैं इतना कहना चाहूंगी कि 6 माई को आप सब 6 माई को इस भारत को याद रखना आप हैं ये भारत, अमराराम जी हैं ये भारत तो इस बार 6 माई को कितान को वोड़ते हैं, अमराराम जी को वोड़ते हैं इन 3-4 दिनों में आपको कई बार कई रंगों के नाम सुनाई पड़ेंगे कोई भगवा कहेगा कोई खाने के नाम लेगा पखोरे बोलेगा जले भी बोलेगा कोई आम खिलाएगा मैं कहती हूँ उन्हें आम खाने दीचे आप अमरा लॉम याद रखिये